अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को 6 चैप्टर यानी कि 33 से लेकर 38 चैप्टर 38 चैप्टर के ऑब्जेक्टिव का निचोड़ निकाले हूँ, जो कि आज के इस वीडियो में मैं उन सभी मोस्ट VVI Objective Question को कराने जा रही हूँ। और ये जो वीडियो है हैशटैग 7 है और आप लोगों के उर्दू के VVI Objective Question का ये आखिरी वीडियो है, लास्ट वीडियो है। तो आप लोगों को इस वीडियो का अच्छे से अंत करना है, क्योंकि आप लोग सुने हैं ना, अंत भला तो सब भला, ठीक है, तो अंत अच्छे से करना है। तो चलिए बिना देर के वीडियो की शुरुआत करते हैं। हर एक एक क्वेश्चन को आप लोगों को ध्यान से देखते चलना है, समझते चलना है और याद करते चलना है। चलिए
तो ध्यान दीजिए यहाँ पर देखिए, सबसे पहला सवाल है कि परवीन शाकिर की पैदाइश पाकिस्तान के किस शहर में हुई? तो परवीन शाकिर की पैदाइश यानी कि उनका जन्म पाकिस्तान के कराची में हुई थी, ठीक है। तो option number A is your right answer. Karachi में जो है परवीन शाकिर की जन्म हुई थी, उनकी पैदाइश हुई थी। अब देखिए दूसरा सवाल है कि परवीन शाकिर की पैदाइश कब हुई? तो उनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, देखिए तीसरा सवाल है कि परवीन शाकिर के वालिद का नाम क्या था? तो परवीन शाकिर के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था साकिब हुसैन, ठीक है। यहाँ पर काफ रहेगा, दो ठो बिंदु, ठीक है, साकिब हुसैन। चलिए ये हो गया आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी सही जवाब। आगे बढ़िए, अगला सवाल है कि परवीन शाकिर के वालिद हिजरत करके कहाँ गए? ठीक है, यानी कि उनके पिताजी जो हैं वो हिजरत करके, माइग्रेशन करके कहाँ गए? तो वो पाकिस्तान गए थे। और यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि उनके पिताजी जो है ना वो हिंदुस्तान से पाकिस्तान गए थे। तो क्वेश्चन इन इस तरह से भी पूछ सकता है कि परवीन शाकिर के वालिद जो हैं वो, अ, कहाँ से हिजरत किए थे? तो वो हिंदुस्तान से हिजरत किए थे। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि कहाँ से, मतलब हिजरत करके वो कहाँ गए? तो वो पाकिस्तान गए। देखिए बहुत फ़र्क है। अगर मैं बोलूँगी कि परवीन शाकिर के वालिद जो है वो कहाँ से हिजरत किए, तो हिंदुस्तान से हिजरत किए, और कहाँ हिजरत करके वो कहाँ गए, तो पाकिस्तान गए, ठीक है। हिंदुस्तान से वो पाकिस्तान गए थे परवीन शाकिर के वालिद, ठीक है, वहाँ पर जाकर वो रहने लगे। तो यहाँ पर क्वेश्चन घुमा कर पूछ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग को ध्यान रखना है, थोड़ा सा का फ़र्क है। अगर इस तरह से पूछेगा कि परवीन शाकिर के वालिद हिजरत करके कहाँ गए, तो वो हो जाएगा पाकिस्तान। लेकिन अगर इस तरह से सवाल पूछ दिया कि परवीन शाकिर के वालिद जो हैं वो कहाँ से हिजरत किए, तो वहाँ पर हो जाएगा आप लोगों का हिंदुस्तान, ठीक है। हिंदुस्तान से हिजरत किए थे और हिंदुस्तान से हिजरत करके वो पाकिस्तान में गए थे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा का डिफरेंस है जो आप लोगों को ध्यान में रखना है। चलिए आगे बढ़िए, देखिए पाँच नंबर सवाल है कि परवीन शाकिर की शादी किससे हुई? तो परवीन शाकिर की शादी हुई है डॉक्टर नसीर अली से। ये याद रखना है, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ये वी वी आई है, very very important. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि परवीन शाकिर मैट्रिक का इम्तहान किस स्कूल से पास की? तो परवीन शाकिर जो है ना वो मैट्रिक का एग्ज़ाम इम्तहान जो है वो पास की थी रज़िया गर्ल्स कॉलेज से। ठीक है, रज़िया गर्ल्स हाई स्कूल था, उस वहीं से परवीन शाकिर अब मैट्रिक का एग्ज़ाम, मैट्रिक का जो इम्तहान है, एग्ज़ाम है, वो पास की थी। ठीक है, आगे बढ़िए, इरफान सिद्दीकी कब और कहाँ पैदा हुए? तो इरफान सिद्दीकी जो है उनकी पैदाइश हुई है उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को बदायूं में। Option number A is your right answer. ठीक है, उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को बदायूं में इरफान सिद्दीकी की पैदाइश यानी कि उनका जन्म हुआ है। आगे बढ़िए, अब देखिए आठ नंबर सवाल है कि इरफान सिद्दीकी का ताल्लुक़ किस ख़ानदान से था? तो इरफान सिद्दीकी का ताल्लुक़ शेख सिद्दीकी ख़ानदान से था। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। और ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है तो इसको भी वी वी आई लगा लीजिएगा, अभी के अभी अपने माइंड में फिट कर लीजिएगा, इसको अभी के अभी याद कर लीजिएगा। अब देखिए अगला सवाल है कि इरफान सिद्दीकी ने मैट्रिक का इम्तहान कब पास किया? तो इरफान सिद्दीकी जो है वो मैट्रिक का इम्तहान पास किए थे उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही आंसर, सही जवाब। नेक्स्ट बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए दस नंबर सवाल है कि मौलवी इकराम अहमद शाद सिद्दीकी अपने अपने ओहदे के, एक मिनट, अपने अहद के सर सैयद समझे जाते थे। यहाँ पर जो है ना अलिफ नहीं रहेगा, ये जो अलिफ गलती से दिला गया है ना ये अलिफ नहीं रहेगा। अपने अहद के सर सैयद समझे जाते थे। या इरफान के कौन थे? तो ये वो दादा थे। ठीक है, वो जो थे मौलवी इकराम अहमद शाद सिद्दीकी, ये इरफान सिद्दीकी के दादा थे। तो option number A is your right answer. ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट है और इसीलिए अभी के अभी इसको याद कर लीजिए आप लोग। चलिए आगे बढ़िए, देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि इरफान सिद्दीकी ने मास कम्युनिकेशन में डिप्लोमा कहाँ से हासिल किया? तो वो दिल्ली से, दिल्ली से हासिल किए थे। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। ठीक है, दिल्ली से जो है मास कम्युनिकेशन में डिप्लोमा इरफान सिद्दीकी ने हासिल किया था। आगे बढ़िए, इरफान सिद्दीकी के मजमुए किस नाम से यकजा तौर पर शाये हुए? यानी कि इरफान सिद्दीकी का किताब जो है वो किस नाम से प्रकाशित हुआ? तो उसका नाम था दरिया। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। दरिया के नाम से इरफान सिद्दीकी का जो है वो किताब प्रकाशित किया गया। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल देखिए, इरफान सिद्दीकी का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? तो इरफान सिद्दीकी का इंतकाल हुआ था 2004 ईस्वी को लखनऊ में।
आगे बढ़िए, ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश कब हुई? तो ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ चौंतीस, उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी को, 1934 को जो है ज़फ़र गोरखपुरी की जन्म हुई थी, उनकी पैदाइश हुई थी। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 15 यानी कि 15 कि ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में हुई? तो उनकी पैदाइश हुई थी गोरखपुर में। और ये याद करना बहुत आसान है क्योंकि राइटर का नाम है ज़फ़र गोरखपुरी और ये कहाँ पैदा, उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में पैदा हुए? तो गोरखपुर में, गोरखपुर में पैदा हुए और इसीलिए इनका नाम क्या रख दिया गया, ज़फ़र गोरखपुरी। तो ये तो याद करना आसान है ना, ज़फ़र गोरखपुरी कहाँ पैदा हुए? तो गोरखपुर में। नाम जो है जहाँ पर पैदा हुए वहाँ नाम से रिलेट है, ठीक है। तो ये आप लोगों का अभी के अभी याद हो गया होगा। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 16 है कि ज़फ़र गोरखपुरी का एक मजमुआ बच्चों के लिए भी है, उसका नाम बताइए। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि ज़फ़र गोरखपुरी का एक किताब है जो बच्चों, बच्चों के लिए वो लिखे हैं ज़फ़र गोरखपुरी, तो उस किताब का नाम बताना है। तो देखिए ऑप्शन में दिया है सच्चाइयाँ, तन्हाइयाँ, अपनाइयाँ, दूरियाँ। बताइए इसमें से क्या होगा, खुद से भी तो लगाने की कोशिश कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का सच्चाइयाँ, ऑप्शन नंबर ए। सच्चाइयाँ नाम का जो किताब है ज़फ़र गोरखपुरी ने बच्चों के लिए लिखा है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 17 है कि दोहे में कितने मिसरे होते हैं, ठीक है। तो दोहे में जो है ना वो दो मिसरे होते हैं, दो से दोहा और दोहे में दो मिसरे, ठीक है। तो ये याद करना बहुत ही आसान है और ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, कितना बार पूछा जा चुका है, ठीक है। तो दोहे में दो मिसरे होते हैं, यानी कि दो लाइन में दोहा को लिखा जाता है। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 18 है कि उर्दू दोहे के दो, उर्दू दोहे किस शायरी के तोस्त से उर्दू में आए, ठीक है। तो जो उर्दू दोहे हैं वो हिंदी, हिंदी तोस्त से उर्दू में आए। पहले हिंदी में जो है ना दोहा को लिखा जाता था, फिर हिंदी से वो उर्दू में आ गया और फिर उर्दू में दोहा लिखा जाने लगा, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 19 कि सलाम मछली शहरी किस सिन्फ शायरी के शायर हैं, ठीक है। तो वो है नज़्म। सलाम मछली शहरी जो है ना वो नज़्म लिखा करते हैं, पोएम, कविता को लिखा करते हैं। ना तो वो गज़ल लिखते हैं, ना ही मरसिया लिखते हैं, ना ही गीत। वो हमेशा, वो मतलब सलाम मछली शहरी जो है ना वो नज़्म के ही शायर हैं, नज़्म ही लिखा करते हैं, पोएम को। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 20 है यानी कि 20 कि जमुना नदी हमारे मुल्क के किस सूबे से गुजरती है? तो वो है उत्तर प्रदेश, यूपी से जमुना नदी जो है होकर गुजरती है। आगे बढ़िए, सलाम मछली शहरी की पैदाइश उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुई? तो वो हुई थी जौनपुर में। सलाम मछली शहरी की पैदाइश जौनपुर में हुई थी, उत्तर प्रदेश के जौनपुर में। अब देखिए मछली शहर, मछली शहरी की पैदाइश जौनपुर के किस कस्बे में हुई?
ठीक है, तो जौनपुर के मछली शहर में पैदा, पैदाइश उनकी हुई थी और इसीलिए वो मछली शहरी के नाम से जाने जाने लगे। ठीक है, जबकि इनका रियल नाम कुछ और था। ठीक है, मछली शहरी जो है ना, सलाम मछली शहरी, इनकी पैदाइश मछली शहर में हुई थी और इसीलिए सलाम मछली शहरी के नाम से मतलब मशहूर हो गए, फेमस हो गए, लेकिन इनका रियल नाम कुछ और था। देखिए अगला सवाल वही पूछा गया है कि सलाम मछली शहरी का असल नाम क्या है। तो सलाम मछली शहरी का जो है ना वो असल नाम है अब्दुल सलाम। ठीक है, अब्दुल सलाम जो है सलाम मछली शहरी का रियल नेम है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 24 है कि सलाम मछली शहरी के वालिद का नाम क्या था। तो उनके वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था अब्दुल रज़्ज़ाक। ओके, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 25 कि सलाम मछली के दादा का नाम क्या था। तो उनके दादा का नाम था मोहम्मद इस्माइल। तो ये हो गया आप लोगों का राइट आंसर।
तो ये था आप लोगों का मोस्ट वीवीआई Objective Question, जिसको आप लोग एक एक करके देख लिए और समझ भी गए। अब आप लोगों को एक छोटी सी काम करनी है। अब आप लोग ये मत समझिएगा कि मैं आप लोग को सब्सक्राइब और लाइक करने के लिए बोलूँगी, जी नहीं, आप लोग तो वो खुद कर देंगे। आप लोग खुद देखेंगे कि मतलब इतना अच्छा मैं कंटेंट दे रही हूँ आप लोगों को, तो आप लोग खुद से लाइक और शेयर वगैरह कर देना चाहिए, ठीक है। तो वो छोटी सी काम आप लोगों को ये करनी है कि जिस दिन आप लोगों को उर्दू का एग्ज़ाम है उससे ठीक पहले एक दिन या फिर दो दिन पहले, आप लोगों का जिस दिन उर्दू का एग्ज़ाम है उससे पहले जितना भी मैं आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई हूँ, हैशटैग 1 से लेकर पार्ट 1 से लेकर ये वीडियो पार्ट 7 तक आप लोगों को एक एक कर कर देख लेना है, ताकि मैं जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई हूँ वो आप लोगों के माइंड में रिवाइज हो जाए, रिफ्रेश हो जाए और आप लोगों के माइंड में वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ताज़ा हो जाए। और जब आप अगले दिन जाए एग्ज़ाम देने के लिए तो वहाँ पर आप लोगों के वो जितना भी मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई हूँ आप लोगों के माइंड में बैठे रहे एकदम ताज़ा ताज़ा, और जो भी क्वेश्चन आया धड़ाधड़ आप लोग सही लगा कर आए, ठीक है। तो ये काम आप लोग ज़रूर कीजिएगा, बहुत फ़ायदा होगा आप लोगों के लिए। मैं आप लोगों को गारंटी ठोक कर बोल रही हूँ कि जितना भी मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई हूँ ना, इन सभी क्वेश्चन को अगर आप लोग याद कर लेते हैं तो आप लोग को उर्दू में टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, काम खलास। ऑब्जेक्टिव में तो आप लोग को टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। और रही बात उर्दू ग्रामर की, तो उर्दू ग्रामर को तो मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। इसी चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा, देखिएगा उर्दू ग्रामर के नाम से प्लेलिस्ट सेव है, वहाँ पर मैं सारा उर्दू ग्रामर पढ़ा चुकी हूँ। मुज़क्कर हो, मुअन्नस हो, तानीस, तस्गीर, कैसे वाहिद से जमा बनाते हैं, कैसे उर्दू में एप्लीकेशन लिखते हैं, ख़त लिखते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आप लोग को उर्दू ग्रामर में पढ़ा चुकी हूँ। तो वहाँ पर जाकर आप लोग उर्दू ग्रामर क्लियर कर लीजिए। तो यहाँ पर तो आप लोग का ऑब्जेक्टिव क्लियर हो गया। अगर हैशटैग 1 से लेकर इस वीडियो हैशटैग 7 तक पूरा लगातार देख लेते हैं वन बाई वन कर कर, तो आप लोगों का ऑब्जेक्टिव क्लियर हो गया। इसी में से क्वेश्चन पूछेगा, तो ये हो गया आप लोग का ऑब्जेक्टिव का टेंशन खत्म। उर्दू ग्रामर का भी आप लोग का टेंशन खत्म, क्योंकि उर्दू ग्रामर मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ। अब सिर्फ बच रहा है आप लोगों का सब्जेक्टिव। तो बहुत जल्द मैं आप लोगों के उर्दू के बुक के जितने भी चैप्टर हैं, टोटल 38 चैप्टर के सब्जेक्टिव क्वेश्चन का निचोड़ निकालकर बहुत जल्द वीडियो अपलोड करूंगी, और वो इतना इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन का वीडियो होगा कि आप उसे देखना नहीं भूलेंगे। उसको देखने के बाद आप लोगों के एग्जाम में आने वाला सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी हलवा लगने लगेगा।
मतलब पूरे आप लोगों के सब्जेक्टिव क्वेश्चन का निचोड़ निकाल कर मैं उस वीडियो में डाल दूंगी। वो इतना इंपॉर्टेंट वीडियो है आप लोगों के लिए, तो उसको तो देखना आप लोग मिस करिएगा ही नहीं, उसको देखना मत भूलिएगा। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा तो अब लाइक शेयर कर दीजिए वगैरह जो भी आप लोगों को करना है, जितना जगह शेयर करना है उतना जगह शेयर कीजिए। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।